एक ट्रबल आर्टिस्ट को रियल वर्ल्ड में एक एंजल मिली वो ट्रैप्ट थी तो उसे वो बचा लेता है इसके बात उसके ग्रीड की वज़े से सब कुछ कॉम्प्लिकेट हो गया अगर आपको वीडियो अच्छ लगता है तो प्लीज इससे लाइक कर दीजेगा अब बिना गिज़ दरीके एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमारा मेन गैरेक्टर जिसका नाम है नेट यह हमसे इंट्रूडियूस होता है अक्ट्रूल में वो जब वो यंग था बहुत ही फेमस हुआ करता था पर उसकी हालत अब बहुत खराब है इसके बाद स्ट्रीट में एक आदमी उसे मार कर गाड़े में डाल कर एक जगा पर लेकर जा रहा था नेट समझ गया यह उसे मार डालने वाला है सुमसान जगा पर यह भोज है उसे मार बने वाला था तभी उस आदमी को बोलिया लग की शायद उस आदमी के कोई और दुश्मन थे नेट की जान बच जाती है वो आदमी डेट बॉड़ी के पास आया उससे कुछ लिया और यहां से चले गए नेट टाउन से बहुत ही दूर था तो उसे वैसे ही चल्दे चल्द से जाना पड़ता है फिर उसकी नजर एक सरकस्वर पड़ी यहाँ पर एक पफोर्मर से वो फोन के लिए पूछता है जब वो यह ढूंड रहा था तो उसकी नजर लिली पर पड़ी वो एक बॉक्स में थी और उसने एंजल का कौश्यूम पहना हुआ था पर वो खुद भी इंजल से कम नहीं नेट उसमें इंट्रेस्टेड हो गया उसे पास से देखना चाता था बाहर आकर उसके ट्रेलर तक वो पहुच जाता है लिली गुस्से में उससे गहती है तो उन्हें पैसे पेक किये थे और शो खतम हो चुगा है अगर फिर से आए तो मेरे आदमें तु मान जाती है नेट को अपना नसीब बहुत अच्छा लगा कि एक घंटे पेले हो मरने वाला था और अब एक एंजल के साथ है वो उसे पुछता है क्या कभी तुम अमेरिका गई हो या एक्चुल मैं मैं मैक्सिगो में है वो कहती कि मैं जाना चाहती हूँ लिली की अब तुम्हें यहाँ से चले जाना चाहिए नेट जाते जाते कहता है अगर तुम्हें यहाँ से भागने में किसी हेल्प की जरूरत हो तो मैं तुम्हें कर सकता हो लिली इसके लिए मना कर देती है जब वो बहार आया तो खिड़की से लिली की विंग्स देखता है वो यंग एज में नेट बहुत ही फेमस ट्रंकेट प्लेयर था और उसके गाने वो अभी भी सुनती है बाहर आने के बाद कुछ लोग नेट को घेर लेते यह लीली का बॉस था वो उसे गयता है तुम लीली को मुझसे क्यों चुराना चाहते हो मैं उसे तुमारे जैसे लोगों स पुसा देती है जल्दी से उसने नेट को बचा लिया यह दोनों दूर आकर गैस्टेशन पर हैंग आउट कर रहे थे नेट अपने फ्रेंड को कॉल लगाता है अभी अभी उस पर जो हमला हुआ था एक गैंक्स्टर ने करवाय हुआ था इसके पीछे का रिजन यह है कि उस जो उड़ने का ट्राय कर रही थी थोड़ा सा आसमान में वो फ्लोट भी करने लग गई थी उससे देखता ही रह गया उसके पास आता है वो कहती है इस विंग्स के लिए में जरा बड़ी हूँ अगर राइट विंग हो तो थोटी फार फ्लोट कर सकती है नेट एक्साइट ह लोकर उसके पिक्चर्स लेता है गाड़ी में लीली नेट से पूछती है यह हुआ क्या था नेट ने का इमें गैंस्टर की वाइफ के साथ इंटिमेट हुआ था इसलिए मुझे मारने के लिए उसने गुंड़े को भीजा हुआ था लीली पूछती है क्या तुम उससे प्य लिकनी से ओशन को स्मेल कर सकती थी उसने अब तक सी देखा नहीं नेट कहता है सी बहुत ही ब्यूटिफुल होता है एक दिन में तुम्हें लेकर जाओंगा लीली के विंग हर्ड कर रहे थे तो उसने अपना जैकेट निकाल लिया अपने विंग्स ओपन करती है नेट अव सुर्ड में बिलॉग नहीं करती उसे सब की तरह नॉर्मल होना था नेट उसे बाद में सौरी कहता है जब सुबह होए तो वहां से गायव हो गई थी नेट उठने के बाद उसे कई भी ढोड़नी पाता बहुत ही डिस्टरब हो गया बाहर आया तो एक आदमीने उसे का क्यो डॉक्टर का अड्रेस था जल्दी से वहां पर वो बहुत जाता है लीली इस डॉक्टर के पास अपने विंग्स को निकालने के लिए आई हुई थी नेट ने जाकर इसे रोक लिया वो लीली को समझाता है कि तुम अमेजिंग हो डॉक्टर कहते हैं कि नॉर्मल नहीं नेट कट काता है नॉर्मल होने से क्या पराइज मिल जाता है लीली जैसी है वो बहुत ही ब्यूटिफुल है लीली को भी फर्स सांव किसी ने एकसेप्ट किया तुसे बहुत अच्छ लगा नेट ने डॉक्टर को ढूम की ति अगर इसके बारे में उसने किसी को भी बताया तु उसे बताता है उसकी फ्रेंड ने का कि वो लीली को बरबात कर देगा नेट कहता है मैं ऐसा कुछ भी होने नहीं दूंगा मैं भी हमेशा उसके साथ ही रहूंगा मैं सिर्फ उसके फ्यूचर का एक पार्ट उसे दे रहा हूं नेट लीली को बेज देने वाला है पर फिर भी करता रहेगा नेट के फ्रेंड ने पूचा कि लीली में ऐसा क्या है जो उसमें सब लोग इंटरस्टेड होंगे इसके बाद डारेक्ली कैंग स्टोर को उसने फोटो जगरा दिखाई वो रियालिटी में तो इस पर बिलिव नहीं करता पर कोई भी चांस भी लेना नहीं चाहत क्योंकि बहुत ही बड़ी उपोर्चुनिटी है जैंस्टन ने कहा क्या अगर मैंने तुम्हीं यही मार डाला तो मुझे उसके पास जाकर पाने में कोई भी रोक नहीं सकता नेट कहता है मुझे पता नहीं कि वो कहा है अगर थोड़ी दिर में मैंने मेरे फ्रेंड को कॉल नहीं किया तो लीली हमेशा के लिए गायब हो जाएगी गैंग्स्टर नेट को मारना चाता था पर उसके जान के बदले में वो लीली को दे देता है लीली जो भी अर्निंग करेगी इसके थोड़े से पर से नेट हमेशा लेता रहेगा गैंग्स्टर ने का यह सब तो ठीक है पर रियालिटी में मुझे उसके देखना पड़ेगा यह फिर एक कंसर्ट की जगा मीटिंग फिक्स करते हैं अगली दिन एक रिमोट सी जगा पर आकर लीली और नेट यह दोना हैंगाउट कर रहे थे लीली पूछती है तुम तो बहुत ही फेमस थे तो अब हुआ क्या वो ओपन कंसर्ट था तो दूर से वो लीली और नेट को देख सकता है नेट कोई भी चीज रिस्क नहीं करना चाता वो लीली के विंग्स को देखना चाता था तो लीली ने भी ओपन कर दिये गैंस्टर भी देखकर सप्राइस हो जाता है उसने अपने आदमी को गा जा और करने ही पड़ेगी रात में लिली और नेट ये दोनों जब अपने मॉटेल पर आये तो नेट कहता है चोलो में तुमें कही लेकर जलता हूं वो उसे एक बड़े से ठेटर में लेकर आया वहाँ पर सी की पेंटिंग थी लिली ने देखा ये फेक था पर फिर भी उसे पेट सुनना चाहती थी नेट पर एक बहुत ही ब्यूटिफुल सी धून बजाता है लिली के आखों में आसो आगे वो कहती कि यह सब कुछ बहुत ही परफेक्ट है एक मूवी की तरह वो फिर उसके साथ डांस करती है उसने कहा कि मुझे किस करो और इनका फरस किस था इसके अपने आखों के सामने उसकी डेट देखी थी उसे बहुत बुरा लगता है आज रात इन दोनों में नजदी किया बहुत बढ़ चुकी थी सुबाओने पर गैंग्स्टर अचानक इनके रूम में पहुझ गया वो नेट पर जाकू लगा दिया है गैंग्स्टर का नाम है है हैपी लिली को सब कुछ बता देता है कि नेट उसे बेचना जाता था हैपी ने कहा कि तुम बहुत यूनिक हो सबसे ब्यूटिफुल मैं तुमें केज में नहीं रख सकता है वो उसे अपने ले पाना जाता है वो गहता है तुम्हारा ओडियंस सिर्फ में ही रहूंगा वो हम कंटिन्यू करेंगे लिली उसके साथ गई सिर्फ नेट को बचाने के लिए नेट बहुत ही डिस्टब था नेट उससे कहता है मैं उसे वापस लाना चाहता हूँ उसकी फ्रेंड इसके लिए उसे हेल्प करती है उन्होंने एक ट्रक लिया और एक यैंक्स्टर के पास गय वो ब्रिटेंड करती है कि यैंक्स्टर ने कुछ घर पर मंगवाय हुआ था गाड़ी से उतर कर नेट लिली के पास पहुँच गया लिली हैपी के साथ मूवी देख रही थी नेट कहता है मेरे साथ चलो यह तुमसे बहुत प्यार करता हूँ यह जाओ जाओ लेकर जाओ प अपने आते हैं वो बहुत रोता है उसे पैसों की जरुएत थी तो एक जगह पर ट्रंकेट बजाने का उसे कॉंट्रेक्ट मिला उसकी कुछ एडवांस पैसे उसने पहले ही ले लिये अगली दिन हैपी लिली को एक बहुत ही बड़े पार्टी में लेकर जा रहा है वो लिल लिली के साथ है तो बहुत ही हैपी है अब उसे नाम सूट करता है उसने लिली को एक ब्यूटिफुल से डायमंड का नेकलिस दिया ये दोनों पार्टी में आये इस पार्टी को देखकर लिली सप्राइस थी इसी पार्टी में नेट ट्रंपेट बजा रहा था हैपी की बहुत जाता ट्रंक हो गया एक लड़की से बात कर रहा था वो उसे डारेक्ली घर पर लेकर आती है उसकी बॉड़ी पर भी एंजल की टैटूस है नेट उसे इंटिमेट होने के लिए मना कर रहा था इस लड़की के हाथ में कोकेन भी है उसे जबर्दसी दे देती है रहता तो मर जाता पर उसे हेल्प करने के लिए उसकी फ्रेंड आगे वो उसके जान बचा लेती है इसके बाद लीली का पता निकाल कर वो हैपी के घर में घुश गया वो लीली से कहता है कि मेरी ही वज़े से तुम अभी आ हो उसे फिर से घर लेकर जाना चाहता था हैपी यह सब देखा और उसे मार डालता है उसे लीली बर शक हो गया उसे लगा कि लीली भी उसके साथ भाग जाने वाली थी वो गुश्य में लीली को बहुत मारता है उसको सब लोगों को दिखाता है लीली एक मिराकल है उसे देखने के लिए बहुत सारे पैसे देने के लिए ल यहां नेट को पता चला कि हैपी लिली के साथ क्या कर रहा है वो गुस्सा हो गया अपनी friend की मदद से उस club में पहुंच जाता है वो लिली के पास आया उसे इस तरीके से केज में देखकर उसके आग में आसो आ गये लिली भी उसे देखकर रो रही थि हैप्पी उसके पीछा आया उसने का कि ये कितनी ब्यूटिफुल है नेट उसे बहुत मारता है हैप्पी के लोग इनके पास पहुचे उससे पहले उसने लीली को फ्री कर दिया भागते भागते ये टेरेस तक पहुच जाते है इनके पास अब कोई भी वे नहीं था नेट लीली से कहता है अब तुम्हें उड़ना पड़ेगा वो बहुत ही डर गई थी कहती है मैंने कभी भी किया नहीं है वो कर नहीं सकती नेट कहता है वीन पावरफुल है हमारे पास हाइट है तुम्हें कर सकती हो टेरेस का दर्वाज तोड़ कर हैपी की आदमी पहुच चुके थे नेट लिली को किस करता उसने जम मार दिये लिली भी उसे बचाने के लिए जम मार दिये उसे पकड़ दिये और अब वो फ्लाइ कर रही थी हैपी है सब देखती रह गया उसे फ्लाइ करते करते दूर लेकर चली गई अब हमारा इस मूवी का ट्वीस चाता है मूवी के फर्स में हमने देखा था कि नेट को मारने के लिए एक आदमी डेजर्ड में लेकर गया है ये दोनों जब उड रहे थे तो नेट ने फिर से उसी स्पोर्ट को देखा वहाब और उसकी लाश पड़ी हुई थी इसका मतलब है उसकी मूवी के फर्स में डेथ हो चुकी है जो भी हो रहा था ये उसका गोस्ट था अगर इस मूवी में हम नेट का कैरेक्टर देखे तो एक डीमन की तराई है लिले एक एंजल है एंजल और डीमन की लो स्टोरी बहुत ही फेमस माइथोलोजी है और ये ही इस मूवी के वर्ल्ड में इन्होंने क्रेट की अब ये दोनों हमेशा एक साथ रहेंगे इसे के साथ आज का वीडियो हम खतम करते है अगर आपके अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा बहुत सारे मूवीज लेकर आते रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दबनाए मत भुलिएगा हम वीडियो से मिलेंगे और एक निम्यों के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया